कर दोस्तो है तो आज मां आपको बताता हूँ जो हमारी फीडर प्रोटेक्छन की हाइफ प्रोटेक बुड़ड की जो रिलेय उसे कैसे रिसेट करते हैं तो प्रैक्टिकल वीडियो है देखिएगा तो यह हमारी जो बुडबड की जो फीडर प्रोटेक्शन ट्रास्फरमर की जो रिले है 1166 KV तो यह आप देख सकते हैं यहाँ मैन्यू में जाएंगे मैन्यू में जाने के बाद सर्विस में जाएंगे के सर्विस के बाद ओपरेशन में जाएंगे operation के बाद अक्नोलेज में जाएंगे उस में आप देखके सकते हैंdır याट कर रहे हैं तो यह हम कोने मे ऑरने के बाद 12345 पासवर बरेंगे तो यह हमरे हिरिकान हैं हम देख सकते हैं यास द्वायंगा बचारोंगा ऑल देख सकते हैं यह हमारी रिसेट हो गई है लेकिन अभी जो आप यह अनौशेशन उपर देख रहे हैं इनको भी हमने रिसेट करना है यह देखी अभी यह रिसेट नहीं हो रही है और रिसेट दवा रहा हूं लेकिन यह नहीं हो रही है तो जैसे मैंने यह अभी रिसेट किया तो ऐसे इसके निचे दो नमबर और तीन नमबर पे दो एलेडियो रिसेट करने के लिए मैं अभी निचे करूंगा इसको तो यहां भी आप देख सकते हैं यहां भी यह लिखा है तो इसको मैं रिषेट करूंगा इसमें भी ऐससे पहले की तरह पासवर्ट भरूंगा 123 और 4 तो इसको भरने के बाद ok दवाएंगे यह दवाएंगे तो उसके बाद अभी मैं ऊपर अभी यह हो गया है तो उपर मैं अभी चेक कर लेता हूं कि दवा रहूं तो यह रिसेट हो गई है हमारी तो इसके नीचे एक और हमारी एकनोलेज की होती है तो अगर हमारी फिर भी रिसेट नहीं है तो रिसेट करते हैं दोस्तों अगर हम मास्टर डिले को रिसेट किये विना ब्रेकर लगाने कोशिश करेंगे तो हमारा ब्रेकर नहीं लगेगा तो मास्टर रिले जुरूटरी पोतिया उसे रिसेट करना जुरूरी है आने वाली वीडियो के लिए यूटुब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पेज इलेक्टिकल सागर को लाइक करें